Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत सारे व्यूवर्स की फरमाइश आ रही थी कि Round Neck बुनना बताया जाए, जो कि सुई के साथ हम बंद करते हैं, यानी कि यहाँ से ऊपर से बॉर्डर जो जिसका डबल होता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने cardigan बनाया है ब्लैक कलर का, और उसमें मैंने नीचे देखिए पट्टी मैंने सीधे सीधे ही बनाई है, और यहाँ पे मैंने Round Neck बनाया है, एक उल्टे एक सीधे का, सुई से बंद करने वाला। तो ये इसकी भी बहुत फरमाइश आ रही थी कि हमारे पास जो पट्टी है ये सीधे सीधे फंदों की है या उल्टे उल्टे फंदों की है, या इसमें हम ये वाला बना सकते हैं। तो ऑफ कोर्स आप बना सकते हैं। ये देखिए मैंने बनाया है अपने cardigan का, एक cardigan का मैंने और बनाया है, उसमें बहुत सुंदर बन के आया है। आप पूरी इंस्ट्रक्शंस फॉलो करोगे तो आपका बहुत ही बढ़िया बन के आएगा। और देखिए फ्रेंड्स, एक ये वाला cardigan बनाया है, ये लाइट शेड का है, इसमें भी मैंने यही गला बनाया है, सेम फंदे लेते हुए बहुत सुंदर बन के आया है। यहाँ पे देखिए इसका पर ये बटन पट्टी है हमारे पास, एक उल्टे और एक सीधे की, और पहली जो दूसरी दिखाई वो मैंने सीधे सीधे फंदों की बटन पट्टी बनाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी बहुत ही सुंदर बन के आया है। अभी जब आप इसको डालोगे, जब पहनोगे तब ये थोड़ा और भी खुलेगा और और भी ये सुंदर लगेगा। बनाना स्टार्ट करते हैं, बहुत सुंदर बन के आया है। तो चलिए बुनते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने cardigan बनाया है ब्लैक कलर का। इसमें हम सुई से बंद होने वाला Round Neck बनाएंगे, जिसकी बहुत फरमाइश आती रहती है कि सुई से जो क्लोज़ होता है, जैसे मार्केट से हम लाते हैं तो वैसे वाला बॉर्डर हमें दिखाइए कैसे बनेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं थोड़ा स्टार्टिंग से आपको बता देती हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना रहे। तो इसका ये देखिए, ये जो पल्ला है फ्रंट साइड का, तो इसमें टोटल सिक्सटी नाइन फंदे हैं यहाँ से। तो ये मैं पैटर्न बुनती गई हूँ, इसमें ये मैंने शेयर भी कर रखा है पैटर्न अपना। और यहाँ से ये देखिए फिर हमारा इसमें बना है ये इसका आर्म होल की कटिंग की है मैंने। इसमें देखिए चार तीन दो एक की कटिंग जो मैं हमेशा बनाती हूँ वही बनाया है। उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा बुन के मैंने इसमें तीन उंगली ही बुन के मैंने इसमें गला रख दिया है। तो Round Neck देखिए मैंने बनाया है इसमें। तो Round Neck की आप इसकी डिक्रीजिंग देख लीजिए एक बार। नौ फंदों से डिक्रीज डिक्रीजिंग शुरू की है। पहली लाइन में नौ फंदे, फिर पाँच फंदे, फिर तीन फंदे, फिर से तीन फंदे, फिर दो फंदे, दो फंदे, दो फंदे, यानी कि दो फंदे जो हैं वो मैंने तीन बार दो दो करके घटाए हैं। उसके बाद एक एक फंदा करते हुए मैंने सात फंदे इसमें लगातार घटाए हैं। और बाकी फ्रेंड्स थोड़ा सा ऐसे बुना है अपना ये शोल्डर पूरा करने के लिए। और यहाँ पे ऊपर मैंने ये जो है अपर शोल्डर छब्बीस फंदे ये रख दिए हैं। इसमें बाद में इसको बाइंड ऑफ इसमें आपस में जोड़ दिया है। तो ये है, ये आप इजी है, आराम से कर लेंगे। और फ्रेंड्स ये जो आपको थोड़ा सा उबड़ खाबड़ सा दिख रहा है, ऊपर नीचे दिख रहा है इसका गोलाई, ये ठीक हो जाएगी जब हम इसका गला बुनेंगे। ये सारा पैटर्न की वजह से है, ये पैटर्न जो बना है इसमें, इसकी वजह से ऐसा ये आ जाता है। मेरे को इसमें कमेंट्स भी काफ़ी आते हैं इसके बारे में कि ऐसे वाला जो पैटर्न है उसमें Round Neck जो बनता है तो ऐसे ऐसे आ जाता है। तो फ्रेंड्स जब हम इसको बनाएंगे तो ये बिल्कुल सही बन के आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बुनना। और फ्रेंड्स यहाँ से जो पीछे के इसके फंदे बचे हैं, ये पचास फंदे इसमें बच गए हैं। तो जो हम ये वाला गला बनाते हैं तो इसमें हमारे पास फंदे थोड़े ज़्यादा होने चाहिए। अगर दूसरा गला बनाएंगे तो इसमें से हम घटा सकते हैं, बीच बीच में से थोड़े फंदे रखेंगे, बत्तीस या पैंतीस फंदे पीछे के रखेंगे। तो इसमें हमारे पास ज़्यादा हो तो बढ़िया रहता है। तो पचास फंदे इसमें बचे हुए हैं, इतने ही रहने देंगे। अब यहाँ से हम इसमें फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स इसका देखिए, ये जो इसकी बटन पट्टी है ये हमारी आ, सीधे सीधे फंदों की मैंने बनाई थी, फिर भी मैं इसके ऊपर दूसरा बॉर्डर बना रही हूँ, एक उल्टे एक सीधे का, तो ये भी अच्छा लगेगा। वैसे तो दूसरा ही बनाते हैं हम ज़्यादातर, पर इसमें मैं अलग से कुछ बनाने वाली हूँ, देखते हैं कैसा लगता है। तो यहाँ पे हम फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे। तो जो गला बनाते हैं लोग उनको पता है कि फंदे कैसे उठाएंगे, ये देख भी रहे हैं और मैंने बहुत सारे अपने वीडियोस में फंदे उठाना बता रखा है। तो यहाँ पे देखिए ये वाली राउंड शेप जो है एक तरफ की, इसमें फ्रेंड्स हम सत्तर फंदे उठाएंगे, टोटल सत्तर फंदे। तो पास पास करते हुए आपको फंदे उठाने हैं ताकि आपके यहाँ तक सत्तर फंदे हो जाएं। तो चलिए ये मैं उठा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ से करते हुए पास पास देखिए, आप देख सकते हैं कितनी पास पास ये मैंने फंदे उठाए हैं। तो ये मैंने सत्तर फंदे यहाँ देखिए, यहाँ पे हमारा शोल्डर का ये जॉइंट है यहाँ तक उठा लिए हैं। उसके बाद देखिए आपके पास ये बैक साइड है, तो बैक साइड से क्या करेंगे आप, यहाँ से आप एक फंदा उठाएंगे इसको आपस में जोड़ने के लिए। ये देखिए ऐसे यहाँ बिल्कुल इसके पास से एक फंदा उठा लेंगे बैक साइड से, ताकि इसमें होल ना आ जाए। ऐसे फंदा उठाएंगे कि इसमें छेद ना हो जाए।
ये देखिए ऐसे, ये यहाँ से मैंने फंदा एक उठा लिया है। अब फ्रेंड्स हमारे पास पिछली साइड के जो पचास फंदे हैं वो हम बुन लेंगे। ये बैक साइड के पचास फंदे हैं, इनको हम सीधा ही बुन लेंगे। अभी हम स्टिचेस उठा रहे हैं तो अभी हम इसमें उल्टा सीधा नहीं बुनेंगे। ये बैक साइड के पचास के पचास फंदे जो हैं ऐसे सीधे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पचास फंदे बैक साइड के भी बुन लिए हैं सीधे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे इसका ये शोल्डर का जोड़ है। जोड़ से पहले हम एक फंदा उठाएंगे, जैसे हमने दूसरी साइड उठाया है इस साइड भी हम उठाएंगे। इन मतलब कि जो गैप सा आता है पिछली साइड का उसको पूरा करने के लिए ये देखिए यहाँ पे ऐसे एक फंदा उठा लेंगे जोड़ से पहले। बस यहाँ पे आपको यही देखना है कि ये छेद नहीं आना चाहिए इसमें, बैक साइड में छेद आ गया तो गड़बड़ हो जाएगी। ये मैंने एक फंदा उठा लिया है। उसके बाद यहाँ इसका जॉइंट है जो इससे स्टार्ट करेंगे फिर से फंदे उठाना। अगले फ्रंट साइड जो दूस एक फ्रंट साइड के हमने उठा लिए हैं सत्तर फंदे। अब यहाँ से जॉइंट से मैंने ये पहला फंदा उठा लिया है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए आपका दूसरी साइड है, दूसरी गोलाई है दूसरे पल्ले की, यहाँ पे भी आपको सत्तर फंदे उठाने हैं। तो यहाँ से ऐसे पास पास फंदे उठाते हुए यहाँ तक सत्तर फंदे उठा लीजिए। मैं उठा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये सारे फंदे इसमें कर लिए हैं, उठा लिए हैं। इधर से भी मैंने सत्तर फंदे उठा लिए हैं। तो अब देखिए सत्तर फंदे यहाँ इधर वाले फ्रंट पे और पचास ऐसे थे और एक एक हमने और बढ़ाया, बावन यहाँ पे हो गए और सत्तर इधर हो गए। तो टोटल हमारे पास सत्तर सत्तर और ये बावन बैक साइड के एक सौ बानवे फंदे यहाँ पे टोटल हो चुके हैं। इसमें हमें फंदे इसलिए ज़्यादा रखने पड़ते हैं क्योंकि आगे चल के ये डबल होता है तो फिर उसमें फंदे कम पड़ जाते हैं तो वो छोटा सा बन जाएगा। तो ऐसे अगर आपको फ्रेंड्स बनाना हो आ, सिंपल वाला, जैसे सीधी सीधी लाइनों वाला ही बॉर्डर बनाना हो सिंपल वाला, तो आप एक फ्रंट फ्रंट साइड के चालीस या बयालीस फंदे रखेंगे, दूसरी के भी इतने रखेंगे चालीस या बयालीस, और पिछली साइड के आपके पास थर्टी फाइव या फोर्टी, थर्टी फाइव और फोर्टी के बीच में फंदे होने चाहिए पिछली साइड के। अगर ज़्यादा है तो आप उसमें से आ, कम कर सकते हैं, यानी कि दो का एक करते हुए थोड़े से फंदे कम कर सकते हैं। तो इसमें हमें फंदे ज़्यादा उठाने पड़ते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसको थोड़ा बुनना स्टार्ट करते हैं, कैसे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसकी जो फर्स्ट रो है रॉन्ग साइड में आएगी क्योंकि फंदे हमारे जो हैं राइट साइड से उठ उठते हैं। तो यहाँ से ये देखिए पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे पर्ल वाइज, क्योंकि ये हमारा एस स्टिच रहेगा, उधर भी रहेगा। और फिर हम कैसे बुनना स्टार्ट करेंगे, धागा पीछे की ओर ले जाएंगे और हम इसमें सीधा फंदा बुनेंगे।
सीधा फंदा बुनना है आपको, एक फंदा स्लिप करने के बाद ऐसे ऐसे ही आपको बुनना है। एक स्लिप कर लेंगे पर्ल वाइज, फिर सीधा बुनेंगे, फिर उल्टा, एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर हमें इसमें बनाना है। तो ऐसे बुनते जाएंगे, पूरी रो बुन लेंगे। काफ़ी सारे फंदे हैं, 192, एक सौ बानवे फंदे हैं, बुनते बुनते बहुत टाइम लगेगा। तो फ्रेंड्स इसमें क्या करेंगे, अब मैं आपको बता देती हूँ। ये पूरी सिलाई एक उल्टे एक सीधे की बुन लीजिए और लास्ट में देखिए जब आपका यहाँ पे लास्ट में आएगा तो लास्ट में आपका जो फंदा है उल्टा आना चाहिए, लास्ट का फंदा, क्योंकि उधर से हमारा जो सीधी साइड से तभी सीधा फंदा आएगा। तो ये लास्ट का फंदा आपको उल्टा आना चाहिए। अगर नहीं आ रहा तो आप एक फंदा बढ़ा लीजिए बीच में, चाहे घटा लीजिए, पर लास्ट का फंदा आपका उल्टा ही इसमें आना चाहिए। तो ये मैं रो कर लेती हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगी कि मेरे फंदे कितने आए हैं। देखिए फ्रेंड्स, रो वन मेरी यहाँ पे कंप्लीट होने वाली है। तो मैंने यहाँ काउंट करके देखा तो ये मेरा फंदा जो लास्ट वाला है ये उल्टा नहीं सीधा आ रहा है। तो फ्रेंड्स अगर ऐसा हो तो आप क्या करेंगे, अब ये देखिए यहाँ पे ऐसे करके दो का एक कर लेंगे। देखिए ऐसे दो का एक कर देंगे तो आपका जो फंदा है ये लास्ट वाला उल्टा आ जाएगा। एक फंदा हमने घटा दिया है, एक फंदे से फ्रेंड्स कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो इसमें गोलाई में कोई दिक्कत नहीं आएगी, पर आपका ये फंदा लास्ट वाला उल्टा ही आना चाहिए, तभी आपकी ये साइड चेन बन के आएगी बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे अब टोटल आपके पास रह गए हैं एक सौ इक्यानवे फंदे, क्योंकि एक फंदा हमने इसमें घटा दिया है। अब ये सिलाई हम पूरी कर लेंगे। अब यहाँ पे रो ख़त्म होने वाली है तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये मेरे पास सीधा फंदा और लास्ट फंदा हमारे पास उल्टा आ गया है। ऐसे आना चाहिए आपका, तो आप एक फंदा घटा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स इसमें मैंने रो वन पूरी कर ली है। अब आप इसमें ऐसे ही बनाते जाइए, अपने हिसाब से सिलाइयाँ बना लीजिए। मैं जितनी बनाऊंगी इसमें मैं आपको बताऊंगी, फिर उसके बाद हम बॉर्डर डबल करने के लिए अलग तरह से इसमें सिलाइयाँ डालेंगे। तो ये मैं थोड़ी सिलाइयाँ इसमें बॉर्डर की बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका बॉर्डर बुन के कंप्लीट कर लिया है, एक उल्टे एक सीधे का। पूरी ये टोटल सिलाइयाँ मैंने इसमें नौ डाली हैं और यहाँ पे एक बटन होल भी रखा है, ये देखिए। अब ये बॉर्डर का ये पूरा हो चुका है। अब हमें क्या करना है कि डबल बॉर्डर करना है आगे का हिस्सा, तो हमें कैसे बुनना है वो मैं आपको बता देती हूँ। कुछ सिलाइयाँ हमारी ये आएंगी, तो इसमें क्या करेंगे हम, जो सीधा फंदा है वो हमें बुनना है। ये सीधी साइड है, ये ध्यान रखिए इसका, ये इसकी राइट साइड है। राइट साइड से अलग तरीके से बुना जाएगा और रॉन्ग साइड से अलग तरीके से बुना जाएगा। सीधी साइड है, पहला फंदा हम बुनेंगे सीधा फंदा यानी कि, और उल्टा फंदा हम अपनी तरफ धागा करके स्लिप करेंगे।
सीधा फंदा बुनेंगे। ये बॉर्डर डबल करने के लिए सिलाई आ रही है, पहली सिलाई कह लेते हैं इसको, ये इसकी सीधी साइड है। सीधा फंदा बुन लिया, अपनी तरफ धागा करके उल्टा फंदा उतार लेंगे। सीधा फंदा बुन लिया, अपनी तरफ धागा करके उल्टा फंदा उतार लेंगे। सीधा फं सीधा फंदा बुन लेंगे, अपनी तरफ धागा करके उल्टा फंदा स्लिप करेंगे। तो ऐसे ही करते हुए पूरी रो फ्रेंड्स हमें ये बनानी है सीधी साइड की। ये याद रखिए ये सीधी साइड है इसकी। तो यहाँ पे ये देखिए पूरी सिलाई ऐसे ही करते हुए अपनी तरफ धागा लाएंगे, उल्टा फंदा स्लिप करेंगे पर्लवाइज ही और सीधा फंदा बुन देंगे। पूरी रो हम ऐसे ही करेंगे, ध्यान से करेंगे ताकि ये गलत ना हो। देखिए फ्रेंड्स मैंने सीधी साइड की सिलाई पूरी कर ली है, उल्टा फंदा स्लिप करते हुए और सीधा बुनते हुए। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में। देखिए फ्रेंड्स इसकी मैं रॉन्ग साइड में आ गई, देख सकते हैं आप। ये रॉन्ग साइड से देखिए कैसे करेंगे। फंदा वही स्लिप करना है जो हमने उधर से स्लिप किया है, बट इधर देखिए फंदा चेंज हो जाएगा। यहाँ पे उल्टा फंदा आपको रॉन्ग साइड में बुनना है, ये देखिए, और सीधा फंदा जो है वो आपको स्लिप करना है। तो कैसे करना है, इधर को जाएंगे और यहाँ पे ये सीधा फंदा ऐसे, ये देखिए ये सीधा फंदा है, इसको ऐसे स्लिप कर लेंगे। धागा अपनी तरफ लाएंगे, उल्टा फंदा बुनेंगे, सीधा फंदा स्लिप करेंगे। तो आप ये देख सकते हैं कि सीधा फंदा उधर से उल्टा था, यानी कि राइट साइड से ये फंदा सीधा जो है ये उल्टा था, तो आपने उल्टा स्लिप किया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इधर रॉन्ग साइड से ये फंदा सीधा है, तो वही फंदा जो आपने उधर स्लिप किया है इधर भी वही फंदा ही स्लिप होगा। तो बट इधर उल्टा होगा वो फंदा और इधर सीधा होगा। तो अब इसमें आपको ऐसे ही करते जाना है, उल्टा फंदा जो है वो बुनते जाना है, बस यही फ़र्क है इसमें रॉन्ग और राइट साइड में। सीधा फंदा इसमें स्लिप करते जाना है। फंदा आपका वो सेम ही रहेगा, पर जब आपकी रॉन्ग साइड आती है तो वो फंदा सीधा हो जाता है जो उधर से आपका उल्टा था। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए ऐसे सीधा फंदा आप धागा पीछे की ओर करके स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और उल्टा फंदा बुनेंगे। तो पूरी रो फ्रेंड्स आपको ये रॉन्ग साइड की ऐसे ही करनी है। तो यहाँ पे कितनी रोज़ डालनी है, आप चाहें तो चार सिलाइयाँ डाल सकते हैं ऐसे वाली, यानी कि दूसरी ये डल डल रही है, तीसरी डालें या चौथी डालें, चार सिलाइयाँ ऐसे डाल सकते हैं, या फिर आप तीन भी डाल सकते हैं। तो जितनी मैं डालूँगी मैं आपको बताऊँगी। तरीका मैंने आपको बता दिया है, सीधी साइड से आपको कैसे बुनना है, उल्टी साइड से आपको कैसे बुनना है। अब ऐसे ही आपको सिलाइयाँ डालनी है, चाहे आप तीन डालें चाहे चार डालें, सीधी साइड से ख़त्म कर दें चाहे उल्टी साइड की चौथी डाल के ख़त्म करें, जितना आपको बॉर्डर चाहिए हो। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने चार सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं, एक उतारते हुए और एक बुनते हुए फंदे को। तो जैसे आप एक या दो सिलाइयाँ कर लेंगे तो आपको ऐसा ऐसा उभरा उभरा सी ये जगह नज़र आएगी। ये देखिए, क्योंकि हम एक उतार रहे हैं और एक हम बुन रहे हैं तो इसमें ये ऐसा ऐसा उभरा हुआ आ जाएगा। तो यही आपका बॉर्डर जो है डबल होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आप अपने हिसाब से तीन भी डाल सकते हैं या चार, जैसे आपको बॉर्डर चाहिए हो। तो फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, इसको यहाँ से आगे तक काफ़ी लंबा धागा काटना है, फिर हमें इसकी सिलाई करनी है। तो ये धागा काट लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने काफ़ी लंबा धागा इसमें काट लिया है, क्योंकि काफ़ी सारे फंदे हैं हमारे पास सिलने के लिए, तो इसमें गांठ नहीं आनी चाहिए, तो काफ़ी लंबा सा धागा आप काट लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने ब्लैक पे सिलाई का वीडियो बनाया था, बट उसमें कुछ पता नहीं चल रहा, दिख नहीं रहा, फिर आपको दिक्कत होती रहेगी। तो मैंने वैसा वैसा ये थोड़ा सा बना के तैयार करा है थोड़े से फंदों में। ये मैंने छोटा सा बॉर्डर बनाया तीन चार सिलाइयों का। उसके बाद मैंने ये चार सिलाइयाँ डाली हैं, ये देखो उभरी उभरी यहाँ से आ रही हैं, वैसा का वैसा सेम मैंने बनाया है छोटा सा। ये देखिए, इधर भी सीधा फंदा है, इधर भी सीधा फंदा है, ये इसकी सीधी साइड है। तो यहाँ पे मैं आपको इसको सिलना बताऊंगी। ये लाइट कलर है, इसमें आपको आराम से पता चल जाएगा। देखिए यहाँ मैंने ये धागा काट के सुई में डाल लिया है। अब यहाँ पे सिलना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये आपका सीधा फंदा है, तो सीधा फंदा जो है वो आपको हमेशा उल्टा लेना है, पर्ल वाइज लेना है सीधा फंदा। इसको ऐसे ले लेंगे, देखिए ये ले लिया मैंने। और यहाँ पे आपका है उल्टा फंदा, ये देखिए ये उल्टा फंदा है आपका। तो उल्टा फंदा जो आपको नेट वाइज लेना है, हमेशा सीधा ऐसे लेना है। जब भी आप सिलेंगे आप ऐसे ही सिलेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, वो ब्लैक कलर में दिख नहीं रहा था, तब भी मैंने ये लाइट कलर लिया है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो आपने सीधा फंदा पहले बुना था फर्स्टली, वो यहाँ से उठाएंगे। ये पीछे का फंदा है, इसको थोड़ा सा ऐसे करेंगे। सीधा फंदा जो आपने करा था उसको देखिए ऐसे नीचे से उठाएंगे, इजीली हो जाता है, आपको दिखने लग जाएगा। ये हमने उठाया और इसको जैसे मैंने बताया कि सीधा फंदा हमें पर्ल वाइज लेना है, तो ऐसे ले लेंगे पर्ल वाइज, और इसको हम पीछे को थोड़ा सा ऐसे करेंगे। उसके बाद यहाँ देखिए आप फ्रेंड्स, ये जो फंदा है ये आपने उल्टा इधर वाली साइड जो था आपका, इसको देखिए, इसको उठाएंगे, ये आपको इजीली दिखेंगे। ये देखिए दिख रहा है, यहाँ से ऐसे उठा लेंगे। और उल्टा फंदा मैंने आपको बोला है कि ऐसे नेट वाइज आपको लेना है, तो इसको ऐसे कर देंगे।
डार्क कलर में दिखने ज़रा मुश्किल हो जाते हैं। ये देखिए फिर से ये आपको देखिए दिख रहा है, ये वाला सीधा फंदा, ये वाला उठा लेंगे और ये आपको ऐसे पर्ल वाइज लेना है जैसे मैंने बताया है। इसमें आपको इजीली समझ में आएगा। आप देख सकते हैं कि आपका ये बॉर्डर डबल होना स्टार्ट हो गया है। अब फिर से पीछे जाएंगे, ये देखिए ऐसे, ये देखिए ये फंदा आराम से आपको दिखेगा जो आपने पहले छोड़ा था। ये उठाएंगे इसको और यहाँ पे जो उल्टा फंदा है इसको हम सीधा ऐसे लेंगे। हर बार ऐसे प्रॉब्लम आती है तो मैंने सोचा इस बार अच्छी तरह से बता देती हूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए। अब यहाँ पे देखिए इधर वाली साइड ये देखिए फंदा दिख रहा है, मैंने आपको बोला इजीली दिखेगा जो आपने पहले छोड़ा है। ये लेंगे और ये सीधा फंदा है इसको पर्ल वाइज उतारेंगे ऐसे। अब यहाँ पे ये देखिए दिख रहा है फंदा जो आपने छोड़ा था, इसको उठाएंगे और ये आप ऐसे उल्टा फंदा नेट वाइज करेंगे। क्योंकि सारा काम जब आप कर लेते हो, जब आपका सिलने का दिक्कत आती है तो आपको फिर चिढ़ आने लग जाती है किसी भी काम से। ये देखिए ये मैंने यहाँ से फंदा उठा लिया है और ये वाला आपका सीधा फंदा है तो इसको पर्ल वाइज ऐसे कर देंगे। अब यहीं पे मैं आपको बंद करना भी बता दूंगी कि इसको बंद कैसे करेंगे। अब यहाँ पे ये देखिए ये पहला फंदा जो आपने यहाँ पे छोड़ा था इसको उठाएंगे और यहाँ कहीं हम इसमें ऐसे करके इसको कर देंगे। देखिए ऐसे, ये इसकी उल्टी साइड की तरफ मैंने कर लिया है ताकि आपको आराम से दिख जाए। ये ऐसे कर लेंगे और ये बाद में जो आपने फंदा किया था, जो सीधा फंदा था, इसको लेंगे ऐसे और इसको ऐसे कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स ये आपका बहुत बढ़िया बन के आ गया है, आप देख सकते हैं। देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ, ये इसकी रॉन्ग साइड है, आप देख रहे हैं फंदे बिल्कुल आपके मिले हुए हैं। ये आपका यहाँ पे बंद भी हो गया अच्छी तरह से। अब यहाँ नीचे को निकालते हुए आप इसको बंद कर दीजिए। ये बंद मतलब कि आपका ये यहाँ से अच्छी तरह से आना चाहिए, बस आपको यही करना है। उसके बाद यहाँ ऐसे नीचे को लाते हुए ऐसे लाते जाइए जो आपका बॉर्डर है साथ साथ, और नीचे आके इसमें गांठ लगा दीजिए, इसको बंद कर दीजिए। अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ये आपकी सीधी साइड है, सीधी साइड, और ये आपकी है रॉन्ग साइड, उल्टी साइड। देखिए दोनों तरफ से आपको एक जैसा ये दिखाई देगा।
अब आपको पता चल गया होगा क्योंकि मैंने लाइट कलर में बताया है, इसमें हमेशा प्रॉब्लम आती है सिलने में, तो अब आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। जब भी आपका ये डबल बॉर्डर आप बनाएंगे आपको ऐसे ही सिलना है, चाहे आपका ओपन स्वेटर हो चाहे आपका बंद वाला स्वेटर हो, तो आपको ऐसे ही बनाना है। ये देखिए आपका बिल्कुल बहुत सुंदर सा ये बन के आ गया है। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना स्वेटर भी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे ये गला बना के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कि गले की शेप बहुत सुंदर बन के आई है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि ये मेरे पास ये सीधे सीधे फंदों की पट्टी है। तो ये बहुत फरमाइश आ रही थी, अभी भी कमेंट्स आए हैं कि सीधी अगर हमारे पास बटन पट्टी हो तो हम ऊपर ये वाला एक उल्टे एक सीधे का बॉर्डर बना सकते हैं, कैसा लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने स्वेटर का बनाया है, ये बहुत सुंदर लग रहा है। और मैं जो भी चीज़ डालती हूँ, बनाती हूँ, उसको मैं दो तीन बार ट्राई करती हूँ, तभी मैं उसको इसका वीडियो बनाती हूँ और यूट्यूब पे डालती हूँ, ताकि आपका कुछ गलत ना हो जाए, तो आपको इतना बनाया हुआ आपका वेस्ट ना चला जाए। तो अब आप ऐसे वाला गला बनाएंगे, जितने मैंने कटिंग बताई है वैसी कटिंग करते हुए और इतने फंदे आप उठाते हुए, तो आपका सेम टू सेम ऐसा गला आएगा, कभी गलत नहीं बनेगा। ये देखिए मैंने बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है, अब आप आराम से बना लेंगे। मैंने एक स्वेटर पे और भी इसको ट्राई किया है, ये देखिए। अब आप इजीली बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.